नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डौक्टर नीलम शर्मा, इस विडिव में हम डिसकस करेंगे कि पौ्डेकसेटल CV टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है? PODEXETL CV टाबलेट को कैसे लेना चाहिए और PODEXETL CV टाबलेट की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यहां भी discuss करेंगे कि PODEXETL CV टाबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए PODEXETL CV एक brand name है PODEXETL CV टाबलेट के अंदर दो दवाओं का combination होता है PODEXETL CV टाबलेट के अंदर salt composition Cephodoxin 200 mg और potassium clavulinate 125 mg होता है PODEXETL CV एक antibiotic दवा है PODEXETL CV टाबलेट का उप्योग शरीव में bacterial infection होने पर किया जाता है जैसे फेफरों में bacterial infection होने पर, pneumonia होने पर, खासी होने पर, पेट में infection होने पर, दातों या मसूरों में infection होने पर, जोडों या हड्डियों में infection होने पर, पेशाब में infection होने पर और कान नाग गले या तवचा पर infection होने पर या त्वचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्तर पॉडेक्सेटिल सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। शरीर में इंफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है। इसलिए बुखार होने पर भी Dr. Podaxetil CV टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स हैं, जिन में आपका Dr. Podaxetil CV टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Podaxetil CV टैबलेट की वज़ज़ से कोई Side Effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में Podaxetil CV टैबलेट की वज़ज़ से कुछ Side Effects हो सकते हैं। जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी होना, वचा पर रैशेस होना, वचा पर खुजली होना, पेट में दर्ध होना और दस्त होना आदी साइड इफेक्स पॉडेक्सेटिल सीवी टैबलेट की वज़से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की पॉडेक्सेटिल सीवी टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, पॉडेक्सेटिल सीवी टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तोर पर बारह साल से अधिक उम्र के ज्या इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको PODEXCETL CV टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि PODEXCETL CV टैबलेट को लेते समय क्या क्या साभधानिया रखनी चाहिए. Podexetil CV tablet को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने Podexetil CV tablet को लेने की सला दी है क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक Podexetil CV tablet को लेने से Antibiotic Registence हो सकता है और एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और पॉडेक्सेटिल सीवी टैबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है इसलिए आपको पॉडेक्सेटिल सीवी टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए पॉडेक्सेटिल सीवी टैबलेट वाइरल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में पॉडेक्सेटिल सीवी टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है वैसे Poduxetil CV Tablet, Pregnant महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी Poduxetil CV Tablet का सेवन करना सुरक्षित है इसलिए डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Poduxetil CV Tablet को लेने की सला दे सकता है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Poduxetil CV Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं